इसमें हम पढ़ेंगे EX NOR gate using NAND gate. हमें सिर्फ NAND gate ही यूज़ करना है और कोई गेट यूज़ नहीं करना, ठीक है। तो अब हमें ए बी चाहिए, तो ए ले लिया, बी ले लिया, दोनों को NAND gate से कनेक्ट कर दिया। उसके बाद मुझे ए बार बी बार चाहिए, तो ए बार और बी बार ले लिया, उसको NAND gate से कनेक्ट कर दिया। फिर दोनों की हमें ऐड करना है, तो फिर से फर्दर हमें दोनों को NAND gate से कनेक्ट कर दिया, तो मेरे पास फाइनल एक्सप्रेशन आ गया।